हर घर की वही कहानी, सुबह नाश्ते में क्या बनाएँगे? भाई नाश्ते में चाहे जितनी तरीके के आइटम बना लो, लेकिन एक बात तो है, जो पराठा खाने में मज़ा आता है ना, वो किसी और नाश्ते में नहीं आता। एक्चुअली पेट भी भरता है और मन भी भरता है और हमें भी सुकून रहता है कि अब सबका नाश्ता हो चुका है। मतलब ये एक हैवी नाश्ता रहता है पराठा। आप कहीं बाहर ड्यूटी के लिए जा रहे हैं या घर में आपको लंबे समय तक के लिए काम है, अब सुबह नाश्ता हो गया पराठे का, फिर लंच टाइम के लिए फुर्सत। तो ये पराठा इतना ज़्यादा टेस्टी होता है जिसकी कोई हद नहीं। आप एक बार ये पराठा खाएँगे ना, यकीन मानो आप इसके फ़ैन हो जाने वाले हो। अगर आपने पहले कभी नहीं बनाया या नहीं खाया है तो मेरी रिक्वेस्ट है एक बार इसे ट्राई करना। लॉकडाउन ने तो सबको सिखा ही दिया है, सब्ज़ी वगैरह रहे ना रहे, जो घर में है ग्रॉसरी यानी दाल चावल या आटा, उसमें ही कुछ भी टेस्टी सा बनाओ और खाओ, मज़े करो। तो वही चीज़ है, आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ प्लेन चपाती बेल लेनी है, उसमें आप एक चम्मच घी या तेल अपनी पसंद से डाल सकते हैं। उसमें आपको चुटकी भर हल्दी पाउडर डालना है, लाल मिर्ची पाउडर और चुटकी भर नमक। पूरा अच्छे से अप्लाई कर लेंगे, हाथों से ही लगाना, उसी से मस्त लगता है। और फिर आपको कटा हुआ धनिया पत्ता पूरी चपाती में फैला देना है। और जैसा मैंने स्क्वायर फोल्डिंग की है, आप ऐसे फोल्ड करोगे तो लेयर बहुत अच्छी आएंगी। अदरवाइज़ आप इसे ट्रायंगल, राउंड कैसे भी करके या रोल करके रियल लेयर वाला वैसे भी बेल सकते हो। बस अब इसे अच्छे से बेल लिया है और ये हो गया है पराठा तैयार। ये masalaparatha है पर ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसके आगे ना आपको किसी तरीके की सब्ज़ी की याद आने वाली है, ना ही ज़रूरत पड़ने वाली है, और झटपट से बन जाता है। तो बस ये जो नाश्ते का पराठा है ना, इसे खा के तो बस मज़ा ही आ जाने वाला है। दोनों ही साइड से मस्त करारा करारा सा सेक लो। इसमें जो स्क्वायर फोल्डिंग है उसे लेयर इतनी बढ़िया खुलती है पराठे की। और साथ में ये मैंने जो आंवले का अचार बनाया था और हरी मिर्ची का अचार, ये खाने में इतने मज़े आ रहे हैं ना इन दिनों। सीज़न है और अभी ताज़ा ताज़ा बना हुआ है और इस अचार में जो मसाला है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और ये masalaparatha और साथ में अदरक वाली गर्मा गर्म चाय, मतलब ये नाश्ते के बाद आप घर के सारे काम कर लो और उसके बाद आराम से लंच टाइम पे लंच की तैयारी कर लो, या फिर जिनको ड्यूटी के लिए बाहर जाना है एक बार अच्छे से नाश्ता हुआ फिर लंच के लिए फुर्सत।
अभी एक दो दिनों से इतनी शॉर्टकट सी और हेल्दी सा जो रसोई हो रही थी, तो मैंने सोचा आज शुभम के मन की बनाया जाए। आज बन रहा है स्ट्रीट फूड, जो कि मतलब महाराष्ट्र में तो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। वैसे देखा जाए तो हेल्दी भी होता है क्योंकि मठ की दाल से बनता है। मठ मैंने भिगोई थी, उसकी स्प्राउट्स करने के बाद बनती है और मैं बना रही हूँ missalpav. मतलब मेरे लिए तो इजी है कि मिसल बनानी है और पाव आ गए हैं, मतलब मंगवाया है स्पेशली इसीलिए कि missalpav बनाने हैं एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट से। तो पाव और मिसल बना लेंगे तो हमारी रसोई भी जल्दी हो जाने वाली है, क्योंकि आजकल तो अभी फ़िलहाल यही चल रहा है कि झटपट से जो कुकिंग हो जाए, बस वही मैं बनाना चाहती हूँ। तो अब ये जो missalpav है, इससे शुभम भी खुश रहेंगे और मैं भी खुश। और आठ बज रहे हैं dinner टाइम, शायद ही कभी रेयर ही ऐसा होता होगा जो मैं आठ बजे किचन में आके खाना बनाऊँ। <laughs> पर ये था ना कि गरम गरम बनेंगे और गरम गरम खाया जाएगा और पाव का इंतज़ार था एक्चुअली, पाव आ जाए तब missalpav बनाई जाए, वरना पाव के बिना फिर मिसल रोटी के साथ खानी पड़ जाती शुभम को। इसलिए अब शुरू करती हूँ मैं बनाना।
सुबह तो पराठे के नाश्ते के बाद लंच टाइम पे सिर्फ दाल चावल बनाया, गर्मा गर्म दाल चावल और सैलड, वही हुआ लंच। और अब है रात के लिए तैयारी। स्प्राउट्स मैंने कल ही भिगो ली थी, लेकिन मैंने बाहर ना रख करके फिर उसको फ्रिज में रख दिया था। ये देखो, ये मोठ मटकी कहते हैं, ब्राउन कलर की होती है, छोटे-छोटे दाने, जैसी हरी मूंग होती है वैसे ही, बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। और इसके लिए चाहिए हमको टमाटर, प्याज, अदरक, हरी मिर्ची और हरा धनिया और साथ में लहसुन की कलियाँ। पानी मैंने इसलिए बॉटल में रख दिया है कि गर्म हो जाएगा। गर्म पानी डालने से ग्रेवी का कलर और टेक्सचर बढ़िया रहता है। और इस सब्ज़ी की जो ग्रेवी बनाएंगे तो वो जो टिप मैं शेयर करूँगी उस तरीके से आप कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाते हैं ना, तो हमेशा ग्रेवी में थिकनेस भी रहेगी, टेस्ट भी बढ़िया रहता है और उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर सारी चॉपिंग कटिंग का काम ऑलमोस्ट करने के बाद सब साइड में रख लिया मैंने, क्योंकि जब ये तैयारी हो गई ना फिर तो झटपट से ही बन जाती हैं सब्जियाँ, कुछ टाइम नहीं लगता। ये सूखा नारियल है, इसे भी मैंने छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिए हैं। हालांकि सूखा नारियल ग्रेट करके एक डब्बे में रखा हुआ है, मैं अभी ढूंढ रही थी अलमारी में नज़र नहीं आ रहा था, तो फिर मैंने इससे ही पीसेस कट कर लिए हैं। और टमाटर भी पीस कट कर लेंगे। तो अब हम सभी चीज़ों को सबसे पहले अच्छे से भून लेंगे। जब भी आप भूनने के बाद मसाला बनाते हो ना तो ग्रेवी बहुत अच्छी लगती है, कच्चापन ख़त्म हो जाता है प्याज मसालों का। तो कढ़ाई में हम सिर्फ एक या डेढ़ चम्मच के करीब तेल डालेंगे और इसमें लहसुन की कलियां चार पांच, अदरक डाल दी है एक बड़े टुकड़ा, हरी मिर्ची डाल दी है और सबको पहले अच्छे से भून लेंगे। और साथ में सूखा नारियल भी, तो सूखा नारियल भी इसी के साथ भुन चुका है। अब हमने कटी हुई प्याज डाल करके भी भून लिया है। दो प्याज ली है मैंने, इनको रफली चॉप कर लो और भूनने से हल्का सा कच्चापन तो ख़त्म हो ही जाता है, ड्राई सी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। बस जब प्याज भून जाएगी तो साथ में हम टमाटर भी डाल के भून लेंगे। टमाटर पक से जाएंगे इसीलिए इनको भी डाल के मिक्स कर लें। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर चुके हैं। ये हरा धनिया है, हरे धनिए की जो डंठल है वो मैंने साइड में निकाल ली है और बाकी हरा धनिया हम बारीक काट लेंगे क्योंकि हम डालेंगे मिसल में। और ये जो डंठल वाला हिस्सा है ये हम इस प्याज के साथ में मिक्स कर लेंगे। इसे पीसेंगे तो इसकी जो ग्रेवी है ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, हरे धनिया की डंठल। और इसको भी मिक्स कर लिया है। बस इसमें हल्का सा नमक डाला है, सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए, सॉफ्ट तो हो ही चुकी हैं, बस थोड़ा सा नमक लगा के वो टेस्ट भी अच्छा हो जाता है, वरना फीकापन सा जो रहता है, थोड़ा सा नमक डाल के ढक दिया है। अब ढकने के बाद बस जैसे ही एक दो मिनट के बाद गैस ही बंद कर देंगे। सारी चीज़ें एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब यहाँ पर एक प्लेट में मैंने बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, नींबू और बारीक कटी हुई प्याज भी साइड में कर ली है। वैसे missalpav के साथ फरसान भी खाते हैं, मिक्सचर नमकीन रखा हुआ है घर पे, पर मैं इसलिए नहीं निकाल रही हूँ, वो डाल के पाव के साथ खाने से मिसल एकदम ड्राई हो जाती है, तो वो नहीं खाते हैं शुभम लोग, ऐसे पाव के साथ खाएंगे केवल। जब हम सूखी खाते हैं मिसल ऐसे नाश्ते के लिए breakfast टाइम पे, तब डालते हैं वो लोग मिक्सचर नमकीन वो मिसल के साथ में, तो वो अच्छी लगती है। अभी जब ये ठंडा हो गया ना, इसको हमने लिया है ग्राइंडर जार में और इसमें डाली है आइस क्यूब्स। इससे ना जल्दी से पिस भी जाता है, फाइन पेस्ट होता है और जो गर्म है मसाला तो वो ठंडा भी हो जाता है। AGARO Regency Multifunctional Blender, chopper, slicer, ये बहुत सारे कामों में यूज़ होता है। जैसे इसका ये जो जार है इसमें मैंने लगा दिया ना और उसमें सारा एक साथ ही पूरा पिस गया। अगर छोटा जार हो तो लगेगा कि पूरा कैसे पिसेगा, लेकिन जार इसका काफ़ी बड़ा है, लंबा सा, तो पूरा एक बार में ही पिस गया। इससे तो मैं चॉपिंग कटिंग भी बहुत आसानी से कर लेती हूँ। इसमें अलग अलग ब्लेड्स हैं। अब ये पिस चुका है, बहुत अच्छा टेक्सचर है देखो इस पेस्ट का। कढ़ाई में हमने तेल डाल करके गरम कर लिया है। मैंने मूंगफली का तेल यूज़ किया है, पीनट ऑयल, और इसमें डाला है जीरा और राई, और इसी के साथ डाल दिया है ये जो प्याज, टमाटर, लहसुन और थोड़ा सा सूखा नारियल जो था इसका पेस्ट। और इसके साथ ही मैं डालूँगी सूखे मसाले, जिसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर। आधा चम्मच मिर्ची पाउडर है और एक एक चम्मच धनिया और हल्दी है। और ये है गोड़ा मसाला, ये यहाँ पर महाराष्ट्र में गोड़ा मसाला करके आता है। इससे ग्रेवी का टेक्सचर या कलर बहुत अच्छा आता है। और ये जो गोड़ा मसाला ये कोल्हापुरी है भाई, बहुत स्पाइसी है, एकदम चटाखेदार, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और मसाले के साथ ही मैंने डाला था नमक, जिससे मसाला जल्दी से भुन जाएगा नमक डालने से। और जब पूरा अच्छे से मसाला भुन चुका है उस टाइम पे हमने डाली है ये मठ स्प्राउट। अगर आज रुक जाते तो कल तक ये स्प्राउट हो जाता और ये मतलब कोम आ जाते हैं बड़े बड़े से इसमें। ये बहुत हेल्दी होता है, इसमें मिक्स करने के बाद अच्छे से पहले भून लिया है और बस इसकी ना सूखी सब्ज़ी भी ऐसे बनती है, प्याज वगैरह काट करके, वो भी बहुत अच्छी लगती है। और चूँकि मुझे ग्रेवी वाला बनाना है तो मैंने इसमें डाला है गर्म पानी। गर्म पानी डालते ही जल्दी से उबाल आ जाएगी। ढक दिया है कुछ ही मिनट में, बस जैसे उबाल आएगी ना तो तुरंत मसाला तो पहले ही भूनने से क्या होता है, पक्का हुआ रहता है, टाइम कम लगता है। जो टाइम हमें बाद में मसाला घंटों भूनना पड़ता है या फिर तब ज़्यादा ऑयल लगता है, इस तरह में ना ऑयल भी कम लगता है, मसाला जल्दी से अच्छा पक जाता है, पहले भुन चुका होता है ना वो इसलिए, और फिर पकने में टाइम नहीं लगता है मसाले को। बस जब उबाल आने लग जाए उसको मिला लो, हिला लो, जितना गाढ़ा रखना है उसके हिसाब से ही आप सब्जी को तैयार कर लेंगे। अगर सुबह नाश्ते में बनाना हो ना इसे तो ऐसे काट के भी डाल सकते हैं प्याज वगैरह, और फिर आप झटपट से इसको डालो और एकदम फटाफट से जो सब्ज़ी बनती है रेगुलर वो भी बहुत अच्छी लगती है। अब पूरी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। लास्ट में मैंने डाला है कटा हुआ धनिया पत्ता, और ये देखो कलर ऊपर ऊपर आया ना, मैंने सिर्फ दो चम्मच डाला था वो गोड़ा मसाला, वैसे तो और ज़्यादा भी डालते हैं, और तेल भी ज़्यादा रहे तो पूरा ऊपर ऊपर तैरता रहता है। होटल वगैरह में वैसे ही रहती है मिसल। अब ये घरेलू सब्ज़ी है हम लोगों की, तो सब्ज़ी जैसा ही बनाएंगे, वो उतना तेल मसाला डालना नहीं है इसलिए, और इस प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटी हुई प्याज, हरा धनिया, नींबू और ये मिसल, और इसके साथ है पाव। वैसे इसमें मस्ट है फरसान, दही बहुत पसंद करते हैं लोग, या फिर छाछ बना लो मीठी वाली, और अपनी चॉइस से, लेकिन फरसान पसंद बहुत करता है शुभम, पर इसमें अगर डाल दो ना तो पाव के साथ फिर वो एकदम ही ड्राई हो जाती है सब्जी, उनको ऐसे खाने में अच्छी लगती है इसलिए। और अगर बच गई पाव ये मिसल, तो नाश्ते में आपको खाना है तो ड्राई ड्राई सी रहेगी, फिर आप ऊपर से मिसल मिक्स वो फरसान डाल करके नाश्ते में खाओ, बहुत अच्छी लगती है। तो अगले दिन वही खाई जाएगी। और ये रेडी हो चुका है मिसल, इसको मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और शुभम की प्लेट लगा के दी है उसको। मुश्किल से आधा घंटे से भी कम में ये सब्ज़ी तैयार हो गई। इसीलिए मैं रुकी हुई थी कि आठ बज रहे हैं, अब आई है ना पाव तो फिर बना रही हूँ, और याद से दही लगा रही हूँ और ताकि अगले दिन काम आएगी। नॉर्मल सा दूध है, दूध पीने में अच्छा नहीं लग रहा शुभम को, तो मैंने कहा चलो दही जमाए, फिर उसको लस्सी वगैरह पीने के लिए सही रहता है। बस आज की रसोई फिनिश। आज का व्लॉग कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना, रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। Thanks for watching, bye bye, take care.